हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू सिक्स फ्लेवर्स किच्छन आज हम बनाएगे हरी मिर्च का इंस्टंट अचार बनाने के लिए हमने लिए 200 ग्रीन चिली जिसे हमने अच्छी तरह से दो के सुखा लिया तांकीस में बिल्कुम हस्चरना रहे अब हम इसे इस तरह से डाइगनल क अब चाहे जैसे मर्ची काट लो चाहे पूरी साबित मेर्च रख जीरा लगा लो चाहे राओं काट लो पर ऐसे कट्टी हुआ थोड़ी अच्छी लगती है अब हम इस तरह से अपनी सारी मिर्ची को इंद्ट लेते हैं हमने अपनी सभी ग्रीन चिलीज को पात लिया है तीन चम्माच राई आधा चम्माच मेथी दाना दो चम्माच सौफ और एक आधा चम्माच हम डाई बाते हम एक आधा उनदेशाद के नहीं प्रकितितु आधा यह जलेंगे ताकि अभरकों महलें नुन तो खतम हो ज़ाए फिर हम इने के पीस लेंगे दरडरा कीस लेंगे के ज़ाख दुपत है बस हमें से अना ही भून ले अब हम इसे दर दर पीस लेंगे हम अपने मसाफा को पीसने के लिए डाल लेंगे इसमें हम डाल लेंगे दो चम्मच नमक एक चम्मच लालमेच पाउडर और आधा चम्मच हल्दी इन सबको हम पीस लेंगे हमने अपने मसालों को दर दर पीस लेंगे इसे हम डाल देंगे मिर्च के अंदर और इसे हिला देंगे इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच दो टेबल स्पून पीने कर अब हम इसमें सरसों का तेज गरम करके डाल देंगे अब यह हमने लिया है वन फोर्थ कप सरसों का तेल इसे हम तेज गरम करेंगे जब तक इसमें से धुआना निकलने लगे उसके बाद इसे ठंडा करके हम अपने ग्रीन चिलीज के अचार में डालेंगे हमारा तेल गरम हो गया है इसमें से धुआ निकल रहा है अब हम अपना गैस बंद कर देंगे और ठंडा करके हम अपने अचार में डालेंगे हम ये तेल इसलिए गरम करते हैं कि एक तो तेल पक जाता है एक इसके सरसोक वोईल की स्मेल चली आती है हमारा तेल ठंडा हो गया हम अपने तेल को चिलीज के उपर डाल देंगे अचार एक महिने तक खराब नहीं होता पर अगर आप इसे फ्रीज में रखते हो तो इसका कलर भी ऐसे ग्रीनी रहते है और हमेशे ये ऐसे फ्रेश दिखता है और ज्यादा देर तक चल जाता है हमारा ग्रीन चिलीज का अचार बन के ट्यार है आप भी इसे ट्राइ कीजिए और अपने एक्सपीरियंस हमारे से शेयर कीजिए हमारे से शेयर कीजिए